अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा दौरा Art Council of Pakistan Karachi में है और मैं यहाँ, जैसे कि आप जानते हैं कि Art Council of Karachi, Art Council of Pakistan Karachi Pakistan नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी में, बैनुल अक़वामी सतह पर इसका नाम रोशन है और इसके अंदर जितनी तकरीबात होती हैं इसका सहरा तो अहमद शाह साहब के सर जाता है। अभी दो दिन पहले ही यहाँ आलमी उर्दू का कॉन्फ्रेंस का इख्तिताम हुआ है और इसके बाद इससे पहले म्यूज़िक फेस्टिवल हुआ और आजकल एक ड्रामा भी चल रहा है सौ दिन चोर के। ये आए दिन यहाँ प्रोग्राम होते रहते हैं और जितने इस यहाँ हॉल हैं उन सब हॉलों में यहाँ कोई ना कोई प्रोग्राम होते रहते हैं और कराची की एलीट और बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज़ इसकी मेंबर हैं, छोटे से लेके बड़ा अदबी, सकाफ़ती और नामवर शख्सियात इसकी मेंबर हैं, बिजनेसमैन इसके मेंबर हैं और सब यहाँ के आर्ट काउंसिल में फैमिली के साथ शिरकत करते हैं। ये देखिए सिंध क्राफ्ट फेस्टिवल भी अभी ये सोलह से हो रहा है, सोलह सत्रह दिसंबर दो हज़ार बाईस को। तो मैं आज ये आर्ट काउंसिल में ख़ास खुसूसी तौर पे इसलिए आया हूँ कि मैं आज एक ऐसी शख्सियत से तारुफ़ करा रहा हूँ जो कि उसका माशाअल्लाह यहाँ प्रोग्राम मैनेजर है और ख़ुद भी अदबी सोशल हैं बहुत ज़्यादा। तो वो मैं वो ख़ुद अपने बारे में बताएंगी। उनका नाम शाहिदा खुर्शीद है, हमारी बहनों की तरह हैं। मैं उनके साथ पास आपको ले जाता हूँ और कुछ सवालात करता हूँ जो अपने बारे में बताएंगी। तो हम आज इनके पास चलते हैं, इनके ऑफिस में, इनके कमरे में जाते हैं। तो इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा ये आर्ट काउंसिल का लुक व्यू बता दूँ। माशाल्लाह पूरी दुनिया में इस Art Council of Pakistan Karachi ने अपना नाम रोशन किया हुआ है। इस वक्त चूँकि मैं दोपहर में आया हूँ, दो बज रहे हैं और समझ लें कि पाँच बजे से यहाँ ऐसा हुजूम आना शुरू हो जाता है और हर तरह के मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र के लोग, हर तरह के अदबी, सकाफ़ती, इल्मी और मकसद है कि बिजनेसमैन सब लोग यहाँ अपनी फैमिलियों के साथ आते हैं, शिरकत करते हैं और सारे प्रोग्राम को अटेंड करते हैं। चलें हम आपको आ, मुलाकात कराते हैं। सामने सामने ही इनका ऑफिस है शाहिदा का। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आर्ट काउंसिल में हूँ और आर्ट काउंसिल की एक ऐसी बेहतरीन शख्सियत से मुलाकात करा रहा हूँ जो समाजी भी है, अदबी भी है और बहुत सारी खूबियों की मालिक है और हर दिल अजीज़ है सब लोग के। इस हमारे मेमन गुजराती हो, कोई भी हो, सबके ये प्रोग्राम करती है। इनका नाम शाहिदा खुर्शीद है। इनके हस्बैंड मेरे बहुत प्यारे दोस्त हैं, अल्लाह ताला मग़फ़िरत करें, वो भी बड़े कमाल की शख्सियत थे। तो शाहिदा ये आर्ट काउंसिल में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं और बेशुमार खूबियों की मालिक है। तो आइए लेके चलते हैं। शाहिदा अस्सलाम वालेकुम।
कैसे हैं आप? खैरियत से?
वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है। आप कैसे हैं शब्बीर भाई? अब तो आप परदेसी हो गए, लेकिन
आप कितने सालों से हैं आर्ट काउंसिल में और अभी क्या फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं आप?
मैं गुज़िश्ता इक्कीस साल से आर्ट कौंसिल में विराजमान हूँ और मैं सारे तकरीबन शोबों से घूम कर आई हूँ। मैंने यहाँ आर्ट कौंसिल का ख़बरनामा भी किया चार साल, फिर थोड़ा अकाउंट्स का काम किया, फिर गैलरी में थी, फिर मेंबरशिप पे थी। अब आजकल मैं प्रोग्राम मैनेजर आर्ट कौंसिल, सारे प्रोग्राम जितने होते हैं उनकी बुकिंग, उनकी तैयारी, उनके इंतजाम मैं देख रही होती हूँ।
अच्छा, शाहिदा ने माशाल्लाह अपनी भी एन जी ओज़ बनाई हुई है और उसमें बेशुमार प्रोग्राम करती हैं और ख़ास करके स्पेशल लोगों के लिए तो इनकी बहुत सारी खिदमत है और तमाम लोगों से इनसे राब्ता है, हर कम्युनिटी से। कराची की तो कोई एन जी ओ सोशल हो, कल्चर हो, एजुकेशनल हो, वो सब उनसे बड़ी अकीदत रखते हैं और हर एक के साथ कोऑपरेट करती हैं। हमारे मेमन गुजराती के प्रोग्राम हो वो भी इस इन्होंने अपने प्लेटफॉर्म से कराए हैं। तो अभी मकसद है कि मैगज़ीन अपना निकाल रही है अपनी कही के नाम से, बहुत खूबसूरत मैगज़ीन है, आर्ट पेपर पे और वाइट पेपर पे इनका चूँकि प्रिंट होता है। अल्लाह ताला उनके हस्बैंड को भी जन्नतुल फिरदौस में जगह दी, वो भी बड़े नफीस इंसान थे। तो मैगज़ीन के बारे में थोड़ा सा बताइए, क्या कर रही हैं आजकल, अपना मैगज़ीन कैसा चल रहा है?
अच्छा, ये बताती चलूँ कि मैं शायरा भी हूँ और मेरी दो किताबें हैं, और एक सच और औरत तुझे सलाम। अच्छा, मेरा मैगज़ीन का डिक्लेरेशन दो हज़ार चौदह का था। मेरे हस्बैंड ज़िंदा थे उस वक्त, उन्होंने मेरे सारे शौक़ को देखते हुए डिक्लेरेशन मुझको ले दिया था ये। लेकिन फिर वो हमने एक दो चार उस वक्त निकाले मैगज़ीन, फिर बीच में गैप आ गया। लेकिन जब मेरे हस्बैंड की डेथ हुई तो उसके बाद मुझे ज़रूरत महसूस हुई अपनी एक्स्ट्रा इनकम की, और इस मैगज़ीन को फिर मैंने, ऐसे मोइन कुरैशी ज़िंदा थे उस वक्त, मैं उनको बाबा कहती थी, तो मैंने उनसे मशवरा किया कि बाबा का एक ही काम आता है लिखने पढ़ने का, बताइए डिक्लेरेशन भी मेरे पास मौजूद है, मैं इस मैगज़ीन को निकालूँ या नहीं। तो उन्होंने कहा बेटा बहुत मुश्किल तुमने ये चुना है, क्योंकि आजकल बहुत कम लोग जो है पढ़ रहे हैं, सारा I T पे और इस पर सोशल मीडिया पे चला गया, लेकिन फिर भी इसकी इफादियत अपनी जगह है और तुम करो, मतलब नामुमकिन नहीं है कोई चीज़, मुश्किल ज़रूर है, नामुमकिन नहीं है। तो उन्होंने हौसला दिया मुझे, बताया, और फिर उसके बाद मैंने मेरे दोस्तों का मेरे साथ बड़ा हौसला, मशवरा और फाइनेंशियली सपोर्ट रही, तो फिर मैंने ये मैगज़ीन का स्टार्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं ये मैगज़ीन अपने दो साल पूरे कर चुका है और इंशाअल्लाह चल रहा है पूरी आबोताब के साथ। कैसे चल रहा है मुझे ख़ुद भी नहीं पता कि अल्लाह ताला इसको चला रहा है। साथ ही साथ एन जी ओज़ के भी हमारी काम जो है वो चलते रहते हैं।
तो शाहिदा, मैं ख़ुद भी अखबार निकाल रहा हूँ इतने सालों से और मैं माशाल्लाह देखता हूँ कि इतनी ज़्यादा पब्लिसिटी भी नहीं है, तो मैं भी ये सवाल करता हूँ कि ये जो ये सामने मेरे रखे हुए देखें इनके तमाम शुमारे, ये सारे ये चार पांच तो मेरे पास मौजूद हैं इनके ये शुमारे, तो इतना अच्छा खूबसूरत पेपर और अंदर भी वाइट पेपर और बहुत अच्छा मवाद, तो ये इश्तिहारात भी मुझे नज़र नहीं आ रहे क्योंकि मैं ख़ुद अखबार और मैगज़ीन निकालता हूँ, अमेरिका में भी इस वक्त अखबार में निकालता हूँ, तो ये आप कैसे ये पूरा कर लेती हैं?
बस पहले शुरू शुरू में तो ये था शबीर भाई कि मेरे दोस्तों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, मतलब उन्होंने कहा हौसला हिम्मत के साथ साथ फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया। दो तीन मैगज़ीन मैं अपने दोस्तों के सपोर्ट से लाई हूँ, फिर पेड इंटरव्यूज़ भी मैंने इसमें रखे। फिर अल्हम्दुलिल्लाह अब दो इश्तिहार मुझे मिल जाते हैं और एक दो पेड इंटरव्यूज़ हो जाते हैं, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह अपना ख़र्चा अब मैगज़ीन पूरा कर रहा है। मुझे मिल इसमें कुछ नहीं रहा, लेकिन आइंदा ये मुझे देगा, मुझे उम्मीद है, लेकिन अपना ख़र्चा पूरा कर रहा है और वो मेरी दोस्तों की सपोर्ट है और जो दो इश्तिहारात मुझे कंटिन्यू मिल गए तो उस उससे मैं ये निकाल पा रही हूँ।
माशाअल्लाह, बहुत बहुत। और शायद एक और भी आपने प्लेटफॉर्म रखा हुआ है जिसमें आप बड़ी बड़ी शख्सियात के एजाज़ में तकारीब मुनक़िद करती हैं, उनके सोलो तकरीब करती हैं, तो वो क्या है आपका बताइए।
हाँ, मैंने ये महसूस किया कि शहर में इतनी अफरा तफरी और नफसा नफसी और लोग टेंशन का शिकार हैं, तो मैं आर्ट्स काउंसिल तो है एक ऐसी जगह के सारे लोग आके यहाँ अपने शौक़ को पूरा करते हैं, तो मैंने सोचा कुछ ऐसे लोगों से मुलाकात, कुछ ऐसे लोगों से हमने शहर से बाहर भी दोस्तों में उठना बैठना चाहिए। तो फिर मैंने हल्का फ़िक्र नज़र अपनी दोस्त की मुशावरत से प्रोफेसर डॉक्टर साजिदा परवीन के ये मैंने अपना हल्का बनाया और उस हल्के से मैं एक किसी शख्सियत को लेके और हमारे पंद्रह सोलह बीस जितने भी दोस्त अहबाब होते हैं वो कहीं गोशे में बैठ जाते हैं, उस शख्सियत पे गुफ्तगू होती है, शेर व शायरी होती है और फिर हम अपने डिनर के साथ अपने घरों को रुखसत होते हैं। मैंने अभी चौथा प्रोग्राम मेरा इमराना मकसूद के साथ मैंने किया था। पहला प्रोग्राम मेरा था अफसर सईद हयात थे, हमने मुस्लिम जिम खाने में किया था, वो भी समाजी सोशल शख्सियत थे बहुत अच्छे, उनके साथ किया था। फिर हमने दूसरा प्रोग्राम असिस्टेंट कमिश्नर सारा जावेद थी, उनके साथ किया है। तीसरा प्रोग्राम हमने हमाद अली बिजनेसमैन थे एक, उनके साथ किया, बहुत सोशल वर्कर हैं वो भी। चौथा प्रोग्राम मैंने अभी अनवर मकसूद की अहलिया इमराना मकसूद के साथ किया था, जो हमने यूनियन क्लब में किया था, क्योंकि इमराना की इतनी सारी किताबें हैं और बच्चों के अदब है, ड्रामे हैं टीवी पे जो उन्होंने लिखे हैं, बहुत सारे ड्रामे हैं, टॉक शोज़ हैं, और वो ख़ुद इतनी नफीस खातून है कि जब मेरी उनकी तो अच्छी खासी दुआ सलाम नहीं कहना चाहिए बल्कि दोस्ती हो गई है। बकौल उनके वो कहती हैं कि तुम मुझे इतनी देर से क्यों मिली और उस वक्त मिली हो जब मुझे एक दोस्त की ज़रूरत थी। तो हमने फिर उनके साथ एक गुफ्तगू रखी, क्योंकि बहुत सारी देखिए पता है ख़वातीन ऐसी हैं जो मैंने महसूस किया और डॉक्टर रेहाना ने भी इस बात को कहा, जो बड़े आदमियों की बीवियाँ हैं, जैसे अनवर मकसूद हमारे मुल्क का फ़ख्र हैं, उनकी बीवी इमराना मकसूद, लेकिन उनकी अपनी एक अलग हैसियत, अपनी एक शनाख्त अनवर मकसूद से अलग हटके है। वो दब रही थी, वो कहीं मतलब अनवर मकसूद जब आते थे तो इमराना कहीं नहीं होती थी। तो हमने फिर ऐसी ख़वातीन को जो अपनी फील्ड में अपनी नुमायाँ मुकाम रखती हैं, डॉक्टर रेहाना मोहम्मद अली शाह के साथ भी हमने शाम की ज़ाहिर वो पहली फीमेल सर्जन थी और वो अपनी ज़ाती हैसियत में सामने आई थी। तो बस इस तरह के हम छोटे छोटे प्रोग्राम करते हैं और आइंदा अगला प्रोग्राम भी अनकरीब जो है हम बता देंगे आपको कि हम किसके साथ करने वाले हैं।
माशाअल्लाह। और आपने मकसद है कि स्पेशल बच्चों के लिए भी बहुत से प्रोग्राम किए हैं यहाँ पे, तो ये प्रोग्राम अब कितने हो गए और मज़ीद कब कर रही हैं आप ये प्रोग्राम?
हाँ, स्पेशल यूथ फेस्टिवल जो हमारे यहाँ यंगर्स का यूथ फेस्टिवल हमारे अहमद शाह साहब ने शुरू किया, तो उसके साथ ही जब वो पहला साल हो गया बहुत कामयाबी के साथ मुकर्रर हुआ। जब दूसरा साल आया तो मेरे पास बहुत सारे स्पेशल बच्चे के दायरे में विज़िट करती थी, तो उन्होंने सबने कहा कि भाई हम।